अस्सलाम वालेकुम and welcome to Pak Peak. आज हमारे पास जिक्सर 600 रीट्यून होने आया है क्योंकि इन्होंने जो है एयर फ़िल्टर चेंज किया था, परफॉर्मेंस एयर फ़िल्टर डाला है। पहले जब ये ट्यून हुई थी तो स्टॉक फ़िल्टर पे ट्यून हुई थी। और दूसरा इन्होंने अपने जो फ्यूल टैंक की फ्यूल पंप है वो भी चेंज करवाया है। तो जब भी वो फ्यूल पंप चेंज हुआ है तो ज़ाहिर सी बात है उसका जो फ़्लो है वो भी इंक्रीज़ कर गया फ्यूल का। तो ए एफ़ आर जो है वो रीट्यून होना ज़रूरी हो जाती है। आज की वीडियो का मकसद जो है वो आपको ये बताना है कि power commander और जो फुल ECU tune होता है उसका मेजर डिफरेंस क्या है। बेसिकली जब आप power commander लगाते हैं अपनी बाइक में तो वो सिर्फ फ्यूल मैप्स जो है ना आपके वो ट्यून करता है, यानी वो सिर्फ ए एफ़ आर आपकी चेंज करेगा power commander. इसके अलावा वो और कुछ भी नहीं करता, ना किसी रिस्ट्रिक्शन को ख़त्म करता है, ना वो और कोई चीज़ आपकी बाइक में चेंज कर सकता है। लेकिन जब आप ECU tune करवाते हैं तो ECU tune में आप देख रहे हैं आपके पास मैसिव इन्फॉर्मेशन हैं, आप इसकी इग्निशन मैप भी चेंज कर सकते हैं। मैं आपको सैंपल के तौर पर खोल के दिखा देता हूँ। ये इसके इग्निशन मैप्स आ जाते हैं। इसके फ्यूल मैप्स में भी आप दो किस्म के मैप होते हैं आपके पास, एक आईएपी होता है और एक टीपीएस होता है, आप दोनों को चेंज कर सकते हैं। तो ये power commander में आपको ऑप्शन नहीं मिलती, वो सिर्फ इसके टीपीएस मैप को चेंज करता है। इसके अलावा अगर आप यहाँ पे अदर मैप देखें तो अदर मैप में आपको वेरियस ऑप्शन मिल जाती हैं। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, इसमें आप इसकी थ्रोटल प्लेट्स को कंट्रोल कर सकते हैं, एग्जॉस्ट वॉल्व को, फ्यूल ट्रिम को कंट्रोल कर सकते हैं, और injector balance, air ram, ram air जो है आपका, स्टीयरिंग डैम्पनर को भी आप चेंज कर सकते हैं, उसकी सेटिंग, इग्निशन डिवेल चेंज कर सकते हैं। वेरियस ऑप्शंस आपके पास आ जाती हैं जो power commander नहीं कर सकता चेंज। आपके पास रेव लिमिटर की ऑप्शन आ जाती है, मीटर को अनलॉक करने की ऑप्शन आपके पास आ जाती है, यहाँ पे आप मीटर को भी अनलॉक कर सकते हैं। इसके अलावा आपके पास एडवांस सेटिंग में मुख्तलिफ वेरियस आपके जो है आइडियल आरपीएम आ जाता है, आपका फ़ैन टेम्परेचर आप सेट कर सकते हैं। इसके अलावा मुख्तलिफ़ किस्म के कोड्स जो आपकी बाइक, अगर आप इसका सर्वो मोटर उतारते हैं या इस तरह की कोई चीज़ उतार देते हैं अपनी बाइक से, तो उसका कोड भी आप डिसेबल कर सकते हैं ताकि आपकी ECU उसको पॉपअप ना करे। तो यहाँ पे एक बहुत ही वेरियस टाइप ऑफ इंफॉर्मेशन जो हैं वो आप इस आपके पास होती हैं जिसको आप यूज़ भी कर सकते हैं, जबकि power commander जो है वो सिर्फ लिमिटेड रहता है फ्यूल मैप्स पे, और वो भी सिर्फ टीपीएस फ्यूल मैप में। तो ये मेजर डिफरेंस है, एक फुल ECU tune आप करवाते हैं अगर वुलिश से, उसके मुकाबले में अगर आप power commander लगाते हैं तो।